हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में SARFAESI act को डिस्कस करेंगे और SARFAESI act के अकॉर्डिंग एनपीए को रिकवर करने के कौन से मेथड्स हैं उसको भी यहाँ पे समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि SARFAESI का फुल फॉर्म क्या होता है, मतलब ये जो एक्ट फ्रेम है SARFAESI, इसका पूरा मतलब क्या हुआ, फुल फॉर्म क्या है। तो फुल फॉर्म है the securitisation and reconstruction of financial assets and enforcement of security interest act, right. अब ये नाम जिन्हें नहीं याद हो, नाम याद करने का सबसे इजी तरीका, क्योंकि इसके मेथड भी इसी नाम से हैं। ये जो नाम फ्रेम किया गया बेसिकली वो मेथड्स से ये नाम लिया गया है। तो देखिए SARFAESI में एस जो हो गया वो सिक्योरिटाइजेशन को हो गया, ये एक मेथड होता है, एस मतलब सिक्योरिटाइजेशन। और सिक्योरिटाइजेशन के अलावा और क्या है, आर एफ ए, ये दूसरा मेथड है आर एफ ए। तो सिक्योरिटाइजेशन हो गया and reconstruction of financial assets. Financial assets मतलब अगर हम बात करें बैंक की, क्योंकि SARFAESI बैंकों के लिए, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के लिए है, तो बैंकों के लिए उनकी एसेट्स क्या होती है, बैंकों के लिए उनकी एसेट्स होती है उनका लोन। तो बेसिकली उनकी फाइनेंशियल एसेट्स क्या हो गए, उनके सारे लोन। तो क्या कह रहा है कि पहला हो गया सिक्योरिटाइजेशन और दूसरा क्या हो गया reconstruction of financial assets R F A and enforcement of security interest E S I. तो जो ई एस आई क्या कहते हैं कि जो लोन के लिए सिक्योरिटीज़ रखी जाती है ना, उनको इन्फोर्स करना, enforcement of security interest E S I. Securities जो आपके यहाँ लोन के लिए रखी गई हैं उसके इंटरेस्ट को, उसके हित को, उसकी ओनरशिप को, उसके पोजीशन को, उसके हित को इन्फोर्स कर लेना, इन्फोर्समेंट ऑफ सिक्योरिटी इंटरेस्ट, यही एक्ट है। तो I hope नाम क्लियर हो गया, क्योंकि नाम इसके पूरे वर्किंग से बनाया गया है। तो पहला एस सिक्योरिटाइजेशन, दूसरा reconstruction of financial assets and तीसरा क्या है इन्फोर्समेंट ऑफ सिक्योरिटी इंटरेस्ट। अभी जैसे आप मेथड्स याद करेंगे नाम अपने आप याद हो जाता है। तो ये जो एक्ट है वो कब का बना हुआ है, ये एक्ट है 2002 का। तो बेसिकली SARFAESI act जो है वो इंडियन रेगुलेशन के हिसाब से 2002 में फ्रेम हुआ और इसने अपनी वर्किंग जो है इन्फोर्स जब हुआ वो कब हुआ, ईयर 2004 में। तो इनकी वर्किंग जो है, जो इन्फोर्समेंट ईयर है वो 2004 का है और एक्ट का जो फ्रेमिंग ईयर है, एक्ट का फ्रेम हुआ इनैक्टमेंट 2002 में हुआ। तो SARFAESI बेसिकली जो क्रिएट किया गया वो क्रिएट क्यों किया गया, तो SARFAESI का जो क्रिएशन था वो बैंकों और जो जितने भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, तो बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को अलाउ करता है, उनको पावर देता है कि वो जो प्रॉपर्टीज़ उनके यहाँ पे रखी जाती हैं, जो सिक्योरिटीज़, जो कोलैटरल सिक्योरिटीज़ उनके पास रखी जाती हैं लोन के अगेंस्ट, उनको, उन प्रॉपर्टीज़ को ऑक्शन करने का पावर दिया गया कि जब कोई लोन रिपे नहीं कर पा रहा हो और जो उसकी जो प्रॉपर्टीज़, उसकी जो सिक्योरिटीज़ आपके पास रखी गई हैं, उन सिक्योरिटी से आप अपना लोन रिकवर कर लीजिए। तो उन सिक्योरिटीज़ का जो पावर है, उसको ऑक्शन करने का पावर वो किसने दिया, SARFAESI act ने दिया। बेसिकली समझिएगा, SARFAESI से पहले जो है डीआरटी वगैरह रहते थे। डीआरटी मतलब डेप्ट रिकवरी ट्रिब्यूनल।
तो ये जो डीआरटी रहता था, डेप्ट रिकवरी ट्रिब्यूनल या DRAT, डेप्ट रिकवरी अपीलेट ट्रिब्यूनल, तो ये डीआरटी डीआरटी जो है वर्क करते थे। तो, अ, SARFAESI से पहले जो एक्ट काम करता था वो डेप्ट रिकवरी एक्ट काम करता था, D R, D R act 1993, डेप्ट रिकवरी एक्ट 1993 काम करता था। और उसके अकॉर्डिंग जो है जो भी इस तरह का लोन रिपे नहीं हो पाएगा, मतलब जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स हो जाएंगे, एनपीए हो जाएंगे, इस तरह के लोन को आपको क्या करना है, अगर आपका लोन रिकवर नहीं हो रहे हैं, बॉरोवर डिफ़ॉल्ट कर रहा है, तो आप उसके अगेंस्ट केस करिए। उस, वो जो सिक्योरिटीज़ आपके यहाँ रखा है उन सिक्योरिटीज़ को आप ऐसे यूज़ नहीं कर सकते। पहले केस होगा, वहाँ पे सारी चीज़ें क्लियर होंगी, डीआरटी के पास जाएगा, और उसके बाद जब वहाँ से आपको परमिशन होगा, डीआरटी से जब परमिशन मिलेगी, तब जाके उस सिक्योरिटीज़ का आप इनकैश करा सकते हैं, मतलब अपने रिकवरी आप कर सकते हैं उनकी सिक्योरिटी से। तो अब डीआरटी और डीआरटी जो उससे ऊपर थी अपीलेट ट्रिब्यूनल, इन सब के पास बहुत टाइम से केसेस रहते थे, लेकिन बैंकों की प्रॉब्लम वहीं की वहीं रह रही थी। मतलब उनके पास लोन डिफ़ॉल्ट हुए जा रहे हैं और वो रखी हुई सिक्योरिटीज़ है पर उससे वो इनकैश उसको नहीं करा पा रहे, अपनी रिकवरी नहीं करा पा रहे। क्यों? क्योंकि उनको ये पूरा प्रोसीजर फॉलो करना था। तो इसी के रिगार्डिंग ये हुआ कि बैंकों को ये पावर मिल जाए कि भाई जो उनके पास लोन की सिक्योरिटीज़ रखी हैं ना, वो उनके लिए तो रखी हैं, तो वो उसके हिसाब से उन सिक्योरिटीज़ का खुद ही ऑक्शन वगैरह करके अपनी रिकवरी करा ले। ये जो पावर है वो किसको चाहिए थी? बैंकों को चाहिए थी। तो इसी की वजह से SARFAESI act को लाइमलाइट में लाया गया। Is it clear? तो डीआरटी डीआरटी ऐसा नहीं कि अभी वर्किंग बंद कर दी है, डीआरटी डीआरटी भी हैं और उनके भी केसेस चल रहे होते हैं, उनके यहाँ भी वर्किंग हो रही होती है, पर SARFAESI act को इस्टेब्लिश करके बैंकों को एम्पावर किया गया, बैंकों को पावर दे दी गई कि आप अपना काम कर सकते हैं। तो ये जो एक्ट है ना वो कैसे पास हो गया था? तो इस एक्ट में मतलब SARFAESI के अकॉर्डिंग कि बैंकों को ये एम्पावर किया जाए, इसकी रिकमेंडेशन किसने दी थी? नरसिम्हम कमेटी 1 एंड 2 और अंध्या रुजिना कमेटी ने दी थी। इन दोनों कमेटी ने ही SARFAESI act को फ्रेम करने की रिकमेंडेशन दी थी, जहाँ पे इन्होंने कहा था कि बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को पावर दीजिए कि वो अपने N, NPA को रिकवर कर सके without the intervention of court. मतलब कोर्ट केस करने की, कोर्ट तक जाने की, वहाँ से जजमेंट मिले उसके बाद वो कुछ करे, इसकी ज़रूरत ना रहे, कोर्ट बीच में ना आए, ये खुद ही अपने लोन को रिपे कराने के लिए काबिल हो। जो सिक्योरिटीज़ हैं उसको सेल आउट करें और या जो भी तरीका हो उसके थ्रू अपना रिकवरी वो कर ले, इसकी पावर इनको दी जाए। ये कमेटी की रिकमेंडेशन थी और उसी के बेसिस पे SARFAESI act बना। अब यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, जो बैंकिंग से रिलेटेड पर्सन नहीं है, मतलब जो स्टूडेंट्स बैंकिंग के बारे में नहीं जानते, उनके लिए ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि ये पूरा एक्ट एनपीए के लिए बनाया गया है। तो एनपीए क्या होता है ये समझ लीजिएगा। देखिए, जो बैंक होती है वो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होती हैं ना, उन बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस का काम क्या होता है? डिपॉजिट्स पब्लिक से लेना और पब्लिक को लोन देना, दो ही चीज़ होती है। तो जो वो सेविंग्स मतलब पब्लिक की जो सेविंग्स अपने यहाँ अकाउंट डिपॉजिट करते हैं, सेविंग अकाउंट में जो पैसा डिपॉजिट होता है, मतलब जो पब्लिक का सेविंग्स हमारे पास आता है, बैंकों के पास आता है, वो उनके लिए लाइबिलिटी होती है। लाइबिलिटी क्यों होती है? क्योंकि जब भी कस्टमर मांगेगा वो पैसा उनको देना पड़ेगा।
और वो भी विद इंटरेस्ट देना पड़ता है। तो चाहे कस्टमर एफडी के फॉर्म में अपना सेविंग रख रहा हो या सेविंग अकाउंट में रख रहा हो, जहाँ भी कस्टमर अपना पैसा बैंक को देता है तो बैंक के पॉइंट ऑफ व्यू से समझिएगा तो बैंक के लिए वो लाइबिलिटी होती है। वहीं पे जब बैंक अपना पैसा कस्टमर्स को देती है, पब्लिक को देती है, तो बैंक अपना पैसा उठा के पब्लिक को दे रही है, है ना। वो अलग बात है कि वही मोबिलाइज सेविंग से वो लोन बांटती है, बट स्टिल वो बैंक का अपना हो गया जो वो पब्लिक को दे रही है। तो जब वो पब्लिक को देती है तो उससे क्या मांगती है, इंटरेस्ट। अब पब्लिक इंटरेस्ट दे रही है तो बैंकों के लिए तो पैसा देने के बाद जो इंटरेस्ट मिलता है वो सब क्या हो गई, उसकी इनकम हो गई। तो बेसिकली ये जो लोन वो डिसबर्स करती हैं बैंक, तो बैंक उसको क्या बोलती हैं, एसेट्स बोलती हैं कि उनकी एसेट्स है, क्योंकि इससे इनकम जनरेट हो रही है, इंटरेस्ट आ रहा है। इसीलिए वो बैंक या वो ब्रांच बड़ी ब्रांच कहलाती है जिस ब्रांच में ज़्यादा लोन होते हैं। क्लियर है? तो बैंकों के लिए ये लोन क्या हो गया, उनकी एसेट्स हो गई। अब क्वेश्चन क्या उठता है, अगर ये एसेट्स परफॉर्म कर रही है कि नहीं कर रही है। तो एक हो गया परफॉर्मिंग एसेट्स। परफॉर्म करने का मतलब क्या, काम कर रही है। तो एसेट्स का काम क्या था, लोन का काम क्या था कि भाई जिन्होंने लोन लिया है वो इंटरेस्ट के साथ उसको पे कर दें। तो इंटरेस्ट आना मतलब इसका जो इंटरेस्ट का अमाउंट है, जो आपकी इनकम है वो आ रही है, और साथ ही साथ आपका लोन भी रिकवर हो रहा है, ई एम आई में दोनों चीज़ें आ जाती हैं। तो परफॉर्मिंग एसेट्स का मतलब क्या हो गया कि ऐसा लोन जिससे इनकम आ रही है, और नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स का मतलब हो गया एक ऐसी एसेट जो परफॉर्म नहीं कर पा रही है, मतलब एक ऐसा लोन जो, अ, इंटरेस्ट को पे ऑफ नहीं कर पा रहा है, ना इंटरेस्ट पेमेंट हो रही है ना लोन रिकवर हो रहा है, उसको हम किस कैटेगरी में डाल देते हैं, एनपीए की कैटेगरी में डालते हैं। अब यहाँ ये भी चीज़ ध्यान रखिएगा, जब एनपीए होता है लोन तो एनपीए लोन कब होगा इसकी आरबीआई की गाइडलाइंस होती है कि भाई 90 डेज तक ओवरड्यू हो गया, प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट ड्यू है, कोई भी ट्रांजेक्शन नहीं हुआ है, तो मतलब गाइडलाइंस दी गई हैं कि अगर ऐसी सिचुएशंस होगी तभी हम उस लोन को एनपीए कहेंगे। 90 दिनों तक कोई पेमेंट नहीं आया हम एनपीए कह देंगे। तो एनपीए की कैटेगरी दी गई है कि, अ, कि लोन एनपीए हुआ कि नहीं हुआ, अगर ये कंडीशन मीट किया तो एनपीए हुआ। अब एनपीए हो गया, परफॉर्म नहीं कर रहा है एसेट्स, पर होता है ना कि कुछ लोग कम दिनों में परफॉर्म नहीं किए, बाद में कर देते हैं, कुछ ज़्यादा दिनों से हैं, तो इसमें भी एनपीए में भी कैटेगरी डिवाइड कर दी गई। एक स्टैंडर्ड हो गया, सब स्टैंडर्ड हो गया, लॉस ऑफ एसेट्स, तीन कैटेगरी डिवाइड कर दी गई। तो जो लॉस ऑफ एसेट्स है, मतलब हमने मान लिया कि अब ये लोन से कुछ नहीं होना, किसी भी तरीके से पेमेंट नहीं आनी है, तो ये एनपीए को भी तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, स्टैंडर्ड, सब स्टैंडर्ड और लॉस ऑफ एसेट्स। ये जो तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं ना, उसकी भी कंडीशन कहाँ दी जाती है, आरबीआई ने दे रखी है, अपनी गाइडलाइंस में दे रखी है कि कब हम उसको सब स्टैंडर्ड कहेंगे, कब स्टैंडर्ड कहेंगे, कब लॉस ऑफ एसेट्स कहेंगे। बैंकों के लिए सबसे वर्स्ट कंडीशन होती है जब उनका एनपीए लॉस ऑफ एसेट्स की कैटेगरी में आ जाता है। मतलब अगर 1 लाख का लोन था और एनपीए हो गया तो 1 लाख रुपए का उनको अपने प्रॉफिट में से हटा देना पड़ता है, प्रोविज़न करना पड़ जाता, पूरा 100% प्रोविजनिंग होती है। तो फिलहाल ये अलग बात है, पर बेसिकली एनपीए इसे हम कहते हैं, ठीक।
तो ये पूरा केस किस चीज़ का है? ये पूरा SARFAESI act बैंकों को जो पावर दे रहा है ना, ये एनपीए के लिए पावर दे रहा है कि आपका लोन नॉन परफॉर्मिंग हो गया। अब नॉन परफॉर्मिंग में ये सोचिए कि जो स्टैंडर्ड है, मतलब ठीक है अभी थोड़े ही दिन हुए हैं, सब स्टैंडर्ड है कि कुछ और दिन हो गए हैं, या लॉस ऑफ एसेट्स एकदम ही चांस नहीं है, तो किसके लिए होना चाहिए? तीनों के लिए होना चाहिए? नहीं, जो लॉस ऑफ एसेट्स होता है ना, बेसिकली ये SARFAESI उसको फोकस करता है कि अब कोई चांस ही नहीं बचा है इस लोन से रिकवरी का, उसी लोन के लिए, उसी एनपीए के लिए SARFAESI act एप्लीकेबल होता है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। क्लियर है यहाँ तक? तो इसीलिए हम SARFAESI act पढ़ रहे हैं। ये पॉइंट जब माइंड में रहेगा तो आप पूरे कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ पाएंगे। तो कमेटी ने कह दिया और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को पावर मिल गई कि भाई आपका एनपीए है, लॉस ऑफ एसेट्स है, सेल ऑफ कर दीजिए। अब, अब आप, आपके पास पावर हो गई, आप सिक्योरिटीज़ का जैसे करना है आप करके अपनी रिकवरी कर लीजिए। अब क्वेश्चन ये उठता है कि किस तरह के लोन को इस कैटेगरी में लाया जाएगा। तो बोला गया है कि provision of the act applies to the outstanding loans which are classified as NPA. तो जो लोन एनपीए क्लासीफाई हुआ है, पहले तो वो ध्यान दीजिए, ठीक है। अब उसमें भी ये देखिए कि उस पर्टिकुलर लोन का, मतलब लॉस ऑफ एसेट्स वाले लोन का, एनपीए के लॉस ऑफ एसेट्स वाले का आउटस्टैंडिंग लोन कितना है। आउटस्टैंडिंग लोन मतलब अभी भी लोन बचा कितना है। जैसे मिस्टर ए थे, उन्होंने दस लाख का लोन लिया, तो अब दस लाख का लोन लिया और अब आज ये लोन डिफ़ॉल्ट कर गया, अब इसका पेमेंट नहीं आ रहा काफ़ी टाइम से, अब ये एनपीए हो चुका है। तो आप ये दस लाख पे काम नहीं करेंगे, आप पहले ये देखिए कि अभी भी इनका कितना लोन बचा हुआ है, तो उसे बोलते हैं आउटस्टैंडिंग बैलेंस। जैसे कि मिस्टर ए ने दस लाख में से काफ़ी पेमेंट कर दिया था, आज के डेट में जो उनका लोन का अमाउंट दिख रहा है वो चार लाख का दिख रहा है, तो मेरा आउटस्टैंडिंग बैलेंस जो कहलाएगा वो कितना कहलाएगा, फोर लाख का कहलाएगा। तो वही कह रहा है कि एनपीए में, एनपीए की कैटेगरी में SARFAESI कब अप्लाई होगा, जब आउटस्टैंडिंग लोन एक लाख से ज़्यादा का होगा। Is it clear? अगर आउटस्टैंडिंग लोन एक लाख से ज़्यादा का नहीं तो SARFAESI अट्रैक्ट नहीं होगा। तो एक चीज़ तो ये कि एनपीए में भी आउटस्टैंडिंग बैलेंस कितने का है। दूसरी बात ये कहते हैं कि ये जो एनपीए लोन अकाउंट्स है ना, इसमें जो हम आउटस्टैंडिंग बैलेंस देख रहे होंगे तो एक चीज़ आपको ध्यान देनी होगी, वो चीज़ क्या है कि जो प्रिंसिपल और इंटरेस्ट है ना, वो उस प्रिंसिपल और इंटरेस्ट का अमाउंट टोटल कर लीजिए और जो आउटस्टैंडिंग बैलेंस है आपका, आउटस्टैंडिंग बैलेंस बीस परसेंट से कम का ना हो, मतलब आपके प्रिंसिपल और इंटरेस्ट के टोटल का एटलीस्ट बीस परसेंट तो आउटस्टैंडिंग बैलेंस हो। जैसे मैं कह रही हूँ दस लाख का लोन था और ये एनपीए हो गया और आज आउटस्टैंडिंग बैलेंस कितना दिख रहा है, पचास हज़ार का दिख रहा है, तो भाई पचास हज़ार दस लाख के लोन में से पचास हज़ार दिख रहा है तो कितना परसेंट है ये एन, तो पहले तो ये देखो ना कि कितना परसेंट है। तो वही इन्होंने कहा कि आप लोन का अमाउंट और इंटरेस्ट का अमाउंट दोनों को मिला लीजिए और दोनों का बीस परसेंट देखिए, अगर आउटस्टैंडिंग बैलेंस बीस परसेंट से कम का है तब ये एक्ट अप्लाई नहीं होगा, अगर बीस परसेंट से ज़्यादा का है तभी एक्ट अप्लाई होगा। एक एग्जाम्पल से इस बात को आप अच्छे से समझ लीजिए। सपोज करिए कि कोई लोन था जिस लोन का अमाउंट हम कहते हैं मान लीजिए फाइव लाख रुपीज़ था और इंटरेस्ट हम लेके चलते हैं मान लीजिए पंद्रह परसेंट का, ठीक है। तो लोन का अमाउंट फाइव लाख का हो गया और इंटरेस्ट कितना है फिफ्टीन परसेंट का, तो टोटल कितना बन गया five lakh seventy five thousand बन गया। प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट कितना बन गया five lakh seventy five thousand. अब उस पर्टिकुलर, अ, जो बॉरोवर है उसका आउटस्टैंडिंग बैलेंस आज की डेट में मान लीजिए दिख रहा है एक लाख दस हज़ार। कितना दिख रहा है एक लाख दस हज़ार। तो five lakh seventy five thousand का पूरा है, लोन प्लस इंटरेस्ट का अमाउंट हो गया, और आज आउटस्टैंडिंग बैलेंस कितना दिख रहा है एक लाख दस हज़ार का दिख रहा है। अब देखिए एक लाख से तो एक्सीड कर गया बैलेंस, है ना भाई, एनपीए तो अट्रैक्ट होगा। लेकिन दूसरी कंडीशन मैच करनी होगी कि क्या बीस परसेंट से ज़्यादा है कि उससे कम है। बीस परसेंट से कम है तो नहीं अट्रैक्ट होगा। तो आप five lakh seventy five thousand का ट्वेंटी परसेंट चेक करेंगे और ये एक लाख दस हज़ार देखिए कितना परसेंट है, तो आप पाएंगे कि ये नाइनटीन पॉइंट समथिंग आएगा, मतलब उन्नीस परसेंट और समथिंग आएगा। इसका मतलब ये बीस परसेंट नहीं हो रहा है। इसका मतलब इस लोन के लिए जो पाँच लाख पचहत्तर हज़ार का लोन था उसके लिए SARFAESI act एप्लीकेबल नहीं होगा। क्लियर है? तो ये, ये कंडीशन है जो ध्यान देनी होगी। तो अब हम बात करते हैं कि methods of recovery of NPA क्या है। मतलब कि ये तो ठीक है कि एनपीए हो गया, क्लियर हो गया कि हाँ भाई अब SARFAESI act एप्लीकेबल होगा। तो अब SARFAESI act अगर एप्लीकेबल हो जाएगा तो इन एनपीए को रिकवर करने के लिए इस एक्ट में क्या बातें कही गई हैं। और एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, देखिए SARFAESI act जो हम बार-बार कह रहे हैं, तो जब लोन आपका सैंक्शन होता है बैंक में, जब आप लोन लेंगे और अपनी सिक्योरिटीज़ को रखते हैं ना, तो सिक्योरिटीज़ को इस SARFAESI के अंदर रजिस्टर किया जाता है। तो हर लोन पे या हर सिक्योरिटी पे ना SARFAESI नंबर अलॉट हो जाता है, जो ये बताता है कि ये पर्टिकुलर लोन के अगेंस्ट ये सिक्योरिटीज़ अलॉटेड है या इस सिक्योरिटीज़ पे इतने का लोन क्रिएट है, वो SARFAESI नंबर से क्लियर हो जाता है। तो सेम सिक्योरिटीज़ आप कहीं और भी अगर लोन पे लेने जाते हैं ना, तो वो क्लियर हो जाता है कि भाई इस पे ऑलरेडी लोन चल रहा है और इतने का लोन चल रहा है। तो हर एक लोन पे ये SARFAESI नंबर क्रिएट होता है, है ना, हर एक लोन का होता है। तो इस एक्ट के अंदर जब वर्किंग होती है तो एप्लीकेबल करने के लिए पहले ही जब लोन सैंक्शन होता है तो सिक्योरिटीज़ पे SARFAESI नंबर वगैरह आ जाता है, ठीक है। तो अब मान लीजिए कि सब कुछ कंडीशन क्लियर हो गई, तो अब इस एक्ट के अकॉर्डिंग क्या रिकवरी का तरीका है, एनपीएस, एनपीए कैसे रिकवर करेगी बैंक, है ना। तो उसके लिए क्या कहा गया कि इस एक्ट ने तीन अल्टरनेटिव मेथड्स बताए हैं एनपीए को रिकवर करने के लिए। कौन कौन से वो मेथड है? एक है आपका सिक्योरिटाइजेशन का मेथड, दूसरा है एसेट्स रिकंस्ट्रक्शन का मेथड, और तीसरा है enforcement of securities without intervention of court, मतलब सिक्योरिटीज़ को इन्फोर्स करने का मेथड। अब देखिए, अगर आपको जो मैंने पहले बोला था कि नाम याद करने का तरीका है कि इसके मेथड्स याद हो जाए, एस से क्या हो गया सिक्योरिटाइजेशन एंड आर एफ मतलब क्या हो गया reconstruction of what, financial assets, और ई एस आई का क्या मतलब हो गया इन्फोर्समेंट ऑफ सिक्योरिटी इंटरेस्ट। तो ये तीन ही मेथड है, सिक्योरिटाइजेशन, रिकंस्ट्रक्शन ऑफ एसेट्स। अब इसे आप एसेट्स रिकंस्ट्रक्शन लिखिए, रिकंस्ट्रक्शन ऑफ एसेट्स लीजिए, कोई मतलब नहीं रहता, मतलब मेथड सेम ही है वो, और enforcement of security interest, right, interest. तो अब ये तीन मेथड्स होते क्या हैं और इसके थ्रू हम कैसे रिकवरी करते हैं, हम एक एक करके समझते हैं, ठीक है।
तो सबसे पहला मेथड क्या आता है, सिक्योरिटाइजेशन का मेथड। सिक्योरिटाइजेशन क्या कहता है कि अगर, अगर बैंक जो है सिक्योरिटाइजेशन का मेथड अडॉप्ट करके रिकवरी करना चाहती है अपने लोन को, एनपीए को, तो वो क्या करेगी। तो सिक्योरिटाइजेशन एक प्रोसेस है जिसमें क्या किया जाता है, जितने भी लोन की कोलेट्रल सिक्योरिटीज़ हैं, मतलब होम लोन है या ऑटो लोन है, जो भी लोन आपका था उसकी जो भी कोलेट्रल सिक्योरिटीज़ थी ना, उसको क्या किया जाता है, उस पूरी एसेट्स को कन्वर्ट कर दिया जाता है सिक्योरिटीज़ में। मतलब मार्केटेबल सिक्योरिटीज़ इशू की जाती हैं, उस सिक्योरिटीज़ के पीछे जो बैकअप होता है वो क्या होता है, ये सारे एसेट्स होते हैं। ठीक है, अब इस, इस बात को समझिएगा, इस प्रोसेस को समझिएगा। बेसिकली कैसे होगा आपका कि जो बैंक होगी, बैंक और आपका बॉरोवर है, तो बॉरोवर ने लोन ले लिया, लोन के अगेंस्ट उन्होंने अपनी सिक्योरिटी रख दी बैंक को। अब बैंक मान लीजिए जो लोन लिया है बॉरोवर ने, उसने अपने घर के पेपर रखे हैं, हाउस प्रॉपर्टी की डीड रखी है, अपने प्रॉपर्टी के पेपर रखे हैं। अब बैंक को रिकवरी करनी है तो बैंक तो ट्रस्ट पे चलती है। अगर आर मतलब एस बी आई है, पी एन बी है, एच डी एफ सी है, कोई भी बैंक है, वो ट्रस्ट पे चलती है। लोगों का ट्रस्ट है कि बैंक अच्छी है तभी वो चल रही है, तभी पैसा अपना दे रहे हैं, तभी वहाँ से लोन ले रहे हैं। जहाँ ट्रस्ट टूटा बैंक गई। सो बेसिकली अब मान लीजिए उस बॉरोवर ने अपनी प्रॉपर्टी के पेपर इनके पास रखे हैं, तो बैंक उस प्रॉपर्टी के पेपर का क्या करेगी, जाके खुद वहाँ से खाली तो उनको करवा नहीं सकती, क्योंकि अगर उनका लोन वो खाली करवा रही है या घर पहुँच के उनका घर खाली करवाने लगेगी बैंक, तो उससे क्या होगा, अगल बगल के लोगों में क्या इंप्रेशन जाएगा कि पर्टिकुलरली अगर कोई लोन डिफ़ॉल्ट, इनसे लोन लो इस बैंक से और डिफ़ॉल्ट करो तो ये इस तरह से आके काम करेंगे, तो बट ऑब्वियस सी बात है नेगेटिव इमेज जाएगी, तो बैंक तो ये काम नहीं कर पाएगी। अच्छा, प्रॉपर्टी के पेपर अगर उनके पास रखे भी रहते तो उस प्रॉपर्टी के पेपर रखे हुए पेपर का वो क्या करेंगी, तब भी वो कुछ नहीं कर सकती। तो ना तो फिजिकल पोजीशन वो ले सकती हैं और ना ही वो जो प्रॉपर्टी के पेपर उनके पास रखे उससे कुछ कर सकती हैं। तो एक तो पहला मेथड ये है सिक्योरिटाइजेशन, उसमें ये क्या करती हैं कि ये जो सिक्योरिटी इनके पास रखी गई थी, ये प्रॉपर्टी के जो पेपर इनके पास थे, अब ये क्या करेंगी, जो रिकंस्ट्रक्शन कंपनियां होती हैं ना, एसेट्स रिकंस्ट्रक्शन कंपनियां होती हैं, सो बेसिकली बहुत सारी कंपनियां, इंडिया बुल्स वगैरह बहुत सारी कंपनियां, रिलायंस की कंपनी है, बहुत सारी कंपनियां हैं एसेट्स रिकंस्ट्रक्शन कंपनी। तो ये जो कंपनी ए आर सी होती हैं, ये क्या करेंगी, ये सारा एसेट्स अपना सारा जो पूरा इनका पूल ऑफ एसेट्स है, जिस तरह जितने भी लोन इस तरह डिफ़ॉल्ट किए उनके सारे पेपर्स जो हैं वो किसको उठा के देंगी, वो दे देंगी इन्हीं कंपनियों को। अब ये कंपनी क्या करेंगी, उन सारी एसेट्स के बदले जितनी भी टोटल वैल्यू आएगी उतने की वो क्या कर देंगी, सिक्योरिटी इशू कर देंगी। जैसे आप देखते हो ना कि दो लाख का, पाँच लाख का, दस करोड़ का एफडी इशू हो गया, ऐसे हो गया, मतलब इस तरह की सिक्योरिटी इशू करेंगे जिसको मार्केट में सेल किया जा सकता है। तो ये कंपनियां क्या कर दी, सारी एसेट्स बैंक से ले ली और उसके बदले क्या इशू कर दी, सिक्योरिटी इशू कर दी। किसको, आपके बैंक को। तो बैंक को मिल गया सिक्योरिटी जिसको वो मार्केट में आराम से सेल कर लेगी और अपना पैसा रिकवर कर लेगी। और इन कंपनी का क्या काम क्या होगा कि काम क्या होगा कि वो जाके जो बोरोवर्स थे उनसे रिकवरी करेंगी। तो ये उनकी अपनी बात हो गई। बैंक को पैसा चाहिए तो बैंक फ्री हो गई, बैंक का नाम अब नहीं आया, अब ये कंपनी वाले अपना काम करेंगे। क्लियर है? तो ये सिक्योरिटाइजेशन क्या हो गया, एक प्रोसेस हो गया जहाँ पे क्या किया जा रहा है, मार्केटेबल सिक्योरिटीज इशू की जाती हैं। कौन करता है? वो कंपनीज इशू करती हैं, जो कि बैकअप होती हैं किससे, existing assets, pool of existing assets, मतलब जो इनके पास सिक्योरिटीज आई थी सारी उनका पूल होती है, उनकी उन्हीं का बैकअप होती है। दस करोड़ की सिक्योरिटी थी, मतलब दस करोड़ का पूरा एसेट था, प्रॉपर्टी की वैल्यू मान लीजिए दस करोड़ की थी, तो उसके बदले जो सिक्योरिटी इशू की गई वो सिक्योरिटी, वो बॉन्ड किया गया हो या कोई भी सिक्योरिटी इशू किया गया हो, वो कितने का इशू किया गया, दस करोड़ का किया गया होगा। तो सिक्योरिटीज इशू की जाती हैं, राइट। तो after an asset is converted into marketable securities it is sold. तो जैसे वो सारा एसेट्स इन सिक्योरिटीज़ में कन्वर्ट हो जाता है तो इसको बैंक आराम से सेल कर देती हैं और इससे क्या हो जाता है, बैंकों को पैसा मिल जाता है। अब ये जो सिक्योरिटाइजेशन कंपनी होती है, मतलब मैंने जो बताया आपको कि ये सिक्योरिटी में जो कन्वर्ट कर रही है, सिक्योरिटाइजेशन करना मतलब सिक्योरिटी में कन्वर्ट करना, तो जो, जो कंपनियां इस पूरे एसेट्स को सिक्योरिटी में कन्वर्ट करती हैं वो रिकंस्ट्रक्शन कंपनियां होती हैं, राइट। और ये रिकंस्ट्रक्शन कंपनियां पैसा कहाँ से रेज करेंगे भैया, बॉन्ड वगैरह जो बनवा रही हैं ये पैसा कहाँ से पाती हैं, तो ये पैसा पाती हैं क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बैंकर से ही। मतलब ये इस तरह के फंडिंग में इस तरह का फाइनेंशियल एसेट्स एक्वायर कौन करेगा और कहाँ से पैसा आएगा, क्यूआईबी से आएगा इन रिकंस्ट्रक्शन कंपनियों को। अब क्यूआईबी क्या होती है, क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बैंकर्स होते कौन है? देखिए क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बैंकर्स के लिए सेबी की गाइडलाइंस दी जाती है। तो जो भी जैसे आपका म्यूचुअल फंड्स के जो प्रोजेक्ट्स हो गए, वेंचर कैपिटल की जो फंडिंग हो गई, क्यूआईबी मतलब बेसिकली इन्वेस्टर्स होते हैं जो फंड में पैसा लगा रहे होते हैं, जिन जो बहुत एक्सपर्टाइज होते हैं, जिनको बहुत नॉलेज होती है। पर ये कौन से लोग होंगे ये सेबी डिसाइड करती है, उनके रूल्स के हिसाब से, उनकी गाइडलाइंस के हिसाब से वो डिसाइड करती है कि ये ये नॉर्म्स जो फुलफिल करेगा वो क्यूआईबी के लिए क्वालिफाइड है। क्लियर है? अब ये जो क्यूआईबी होंगे, क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बैंकर्स जो होंगे, वो ही ये सारे पैसे लगाएंगे, मतलब वही सारे बॉन्ड्स वगैरह में जो चीज़ें फंडिंग जो रेज कर रही हैं रिकंस्ट्रक्शन कंपनियां, वो इन्हीं क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर के थ्रू करेंगी, यही लोग एक्वायर करेंगे फाइनेंशियल एसेट्स को। क्लियर है? तो इसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, सिक्योरिटाइजेशन। तो या तो बैंकों के पास ये रास्ता है कि सारे एसेट्स को सिक्योरिटी में कन्वर्ट करिए, सिक्योरिटी में कन्वर्ट करके मतलब इन्हीं रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज के थ्रू, क्यूआईबी के थ्रू सिक्योरिटी में कन्वर्ट करवा लीजिए और सिक्योरिटी को सेल करके अपना पैसा रिकवर करिए, बैंक का काम खत्म, ये लोग अपनी रिकवरी करते रहे, है ना। ये जो एजेंट्स है, बैंक एजेंट्स, ये जो अपना काम करते रहेंगे। क्लियर है? अब दूसरा मेथड आता है, दूसरा मेथड क्या आता है, एसेट्स रिकंस्ट्रक्शन या रिकंस्ट्रक्शन ऑफ एसेट्स, आप कुछ भी कहिए, ठीक है। रिकंस्ट्रक्शन ऑफ फाइनेंशियल एसेट्स या एसेट्स रिकंस्ट्रक्शन, तो इसका क्या मतलब हो गया, यहाँ पे कहते हैं कि it refers to the conversion of non performing assets into performing assets. तो देखिए रिकंस्ट्रक्ट, आप जब कोई चीज़ ख़राब हो जाती है तभी तो आप रिकंस्ट्रक्शन कराते हैं, तो रिकंस्ट्रक्शन आप किसका कराने वाले हैं, फाइनेंशियल एसेट्स का। फाइनेंशियल एसेट्स क्या है, इनकी लोन, ठीक है। तो आप इसको रिकंस्ट्रक्ट करें, मतलब जो बैड हो गया था, जो ख़राब हो गया था, है ना, तो उसको आप क्या कर रहे हैं, उसको कन्वर्ट कर रहे हैं आप गुड में, अच्छे में कन्वर्ट कर रहे हैं। अब ये मैं बैड या गुड क्यों कह रही हूँ, क्योंकि लोन्स को इन टर्मोलॉजी के साथ यूज़ किया जाता है, बैड लोन एंड ऑल। तो बेसिकली जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स थी उसको आप किस में कन्वर्ट कराने की कोशिश करोगे, परफॉर्मिंग एसेट्स में।
उसके लिए आप क्या करो, कंस्ट्रक्ट करो, कंस्ट्रक्शन कर रहे हो। अब कंस्ट्रक्शन करने का क्या मतलब हो गया? तो पहले तो कंस्ट्रक्शन से मतलब ये समझिएगा कि जैसे आप पता ना कि ऊपर जो जैसे आपकी बिल्डिंग है, रिकंस्ट्रक्ट आप करा रहे हो तो आप कैसे कराओगे? जो किसी फ्लोर को करवा रहे हो उसमें जो चीज़ें ख़राब हुई हो, टूट गई हो, उसको सही करा के आप सही सीधा कर दोगे, या आपको लग रहा है कि दीवार टूटी है तो आप रिकंस्ट्रक्ट करवाओगे तो क्या करोगे, उसी दीवार को सीधा कर दोगे, क्योंकि अगर दीवार सही हो जाएगी, दोबारा बन जाएगी तो पूरा घर सही बन गया। इसी तरह से अगर कोई लोन डिफॉल्ट कर रहा है तो क्यों कर रहा है? हो सकता है कि लोन की ई एम आई ज़्यादा हो तो आप उस ई एम आई को रिकन्स्ट्रक्ट कर दोगे, है ना। हो सकता है लोन का टेन्योर ज़्यादा हो तो आप मतलब लोन का टेन्योर कम हो तो आप लोन लंबे पीरियड के लिए बढ़ा दोगे, मतलब आप रिकंस्ट्रक्ट करके उसको चांस दे रहे हो कि वो भाई अच्छे में कन्वर्ट हो जाए। तो रिकंस्ट्रक्शन ऑफ एसेट्स की जो पावर होती है ना, वो किसकी होती है? एसेट्स रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज की होती है। मतलब इंडिया में जो एसेट्स रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज है ना, वही एसेट्स को रिकंस्ट्रक्ट करती हैं। अब ये किया कैसे जाएगा? तो ये करने का तरीका क्या है कि देखिए, या तो क्या करेगा कि managing the borrowers business by acquiring it, मतलब जिसका भी जो भी जो भी लोन था, जिस पर्सन का भी लोन था, मान लीजिए किसी ने कंपनी के लिए अगेंस्ट में लोन लिया था, बिजनेस लोन था उनका, तो उनके बिजनेस को एक्वायर कर लेंगे। कौन? ये रिकंस्ट्रक्शन कंपनियां, बैंक नहीं काम करने वाली, क्योंकि बैंक के पास इतना टाइम नहीं है ना। अब सपोज करिए किसी ने सीसी लोन लिया है, कैश क्रेडिट लोन लिया है, तो वो अपना स्टॉक जो है बैंक के पास रखता है, स्टॉक पे हाइपोथिकेशन होता है, उन्होंने रख दिया है। अब बैंक उसका क्या करेगी, नहीं डिफ़ॉल्ट कर गया, नहीं पेमेंट कर रहा है, तो क्या वो सारा स्टॉक जितना गोदाम में उनके जितना भी स्टॉक क्लोजिंग स्टॉक रखा उसको सेल करेगी बैंक बैठ के? नहीं, उनका काम नहीं है, लेकिन वो रिकवर करने के लिए चाह रही हैं, उनको लोन रिकवर करना हो, सिक्योरिटी उनकी वही है। तो इन सभी के लिए इस तरह की कंपनीज है, एसेट्स रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज, ए एम सीज वगैरह, या ये क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स को लाया गया है कि ये लोग ये सारे काम करेंगे, बैंक नहीं इन्वॉल्व होगी। तो आपको सेव, आपको एस बी आई का, पी एन बी का, यूको बैंक के एम्प्लॉय नहीं दिखेंगे कि ये सारे काम कर रहे हैं, क्योंकि वो तो ट्रस्ट पे हैं, वो करते नहीं दिखेंगे, वो लोग साइड हैं, बाकी काम के लिए ये लोग रखे जाते हैं। तो इस तरह का रिकंस्ट्रक्ट करने का पावर इनका। तो ये लोग क्या करेंगे, या तो उस बॉरोवर के बिजनेस को एक्वायर करके खुद ही मैनेज करना शुरू करेंगे, और मैनेज करेंगे कि इस तरह मैनेज करें कि भाई प्रॉफिट अर्न करना शुरू कर दे और जो लोन था उसको पेमेंट करवा देंगी, या तो यही तरीका है। या वो क्या कर देती हैं, उस पूरे बिजनेस के कुछ पार्ट को या पूरे ही बिजनेस को सेल करके पैसा रिकवर करेंगी और लोन का पेमेंट करके लोन को ख़त्म कर देंगी। या फिर क्या करती हैं, जो भी डेप्ट का जो पेमेंट का तरीका था उसको रीशेड्यूल कर देती हैं, मतलब इस एक्ट के अकॉर्डिंग उसको पूरा रीशेड्यूलिंग करती हैं। लाइक कि लोन का पीरियड, मतलब जैसे अगर छः साल का लोन था और लोन रिपे नहीं हो रहा तो उसको दस साल का लोन कर देंगी, ई एम आई का अमाउंट कम कर देंगी। आप अगर पचास हज़ार की ई एम आई नहीं भर पा रहे तो ठीक है, हम लोन के पीरियड को बढ़ा के बीस हज़ार की ई एम आई कर दे रहे हैं, अब भरिएगा आप, है ना। कुछ कंसेशन देने की बात कर दी जाती है। सो बेसिकली यहाँ पे क्या करते हैं, इन तीन तरीकों से या तो शेड्यूलिंग कर, रीशेड्यूलिंग कर देंगे पेमेंट्स वगैरह को, या बिजनेस को सेल कर देंगे, खुद बिजनेस चलाने लग जाएंगे। इन तीनों में से किसी भी तरीके को यूज़ करके वो क्या करते हैं, पैसा रिकवर करके बैंक को प्रोवाइड कर देते हैं। तो मतलब बैंक को पैसा मिल जाता है, इनको प्रोवाइड कर देंगे एसेट्स, या अपना रिकवरी करें और इनको पैसा मिल जाता है। तो एक तो एसेट्स रिकंस्ट्रक्शन का तरीका होता है। और जब थर्ड जो आता है that is what enforcement of security interest, या हम कहते हैं कि security sorry security interest enforcement. तो ये क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है इसमें क्या करती है जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होती है ना, वो सबसे पहले क्या करेंगी, जितने भी जिनका भी लोन डिफ़ॉल्ट किया है ना और जो भी उसके गारंटर हैं, दोनों को ना नोटिस भेजती हैं कि पर्टिकुलर इतना एरियर आपका, इतना आउटस्टैंडिंग बैलेंस है। तो ये क्या करेंगे, आपको नोटिस भेजेंगी। जिस दिन भी ये नोटिस जाती है, अब ये नोटिस जाती है आईबीबीआई के अंदर, इंसॉल्वेंसी और बैंक्रप्सी बोर्ड ऑफ इंडिया के अंदर ये नोटिस भेज देंगी। अब नोटिस भेजने के साठ दिनों के अंदर जो है उनसे ये सारा सम क्लियर करने के लिए बोलेंगी, राइट। तो मतलब जो भी लोन का डिफ़ॉल्टर है, गारंटर है, सबको आईबीबी के अंदर नोटिस भेज देंगी और साठ दिनों के अंदर इसको क्लियर करने की बात करती हैं कि आप साठ दिनों के अंदर सारे लोन को रिपे करिए। अगर वो डिफ़ॉल्ट कर जाते हैं, मतलब एक्ट, मतलब उनका जो एक्ट, वो जो काम किया उन्होंने वो काम नहीं किया, नोटिस के अकॉर्डिंग सब सर्व नहीं किया, साठ दिनों के अंदर उनको रिपे नहीं किया और वो डिफ़ॉल्ट कर गई, तो ऐसे सिचुएशन में वो कोर्ट के पास बैंक नहीं जाएगी, कोर्ट से हेल्प नहीं मांगेगी, वो अपने आप इनमें से कोई भी काम कर सकती है। तो वो एक्शन क्या ले सकती है, वो सिक्योरिटी का पोजीशन खुद ही ले ले। घर है, कोई भी एसेट्स है, कार है, वो कंपनीज़ के थ्रू जो ये रिकवरी एजेंट्स होते हैं उनके थ्रू वो उसको पोजीशन में ले लेती है, या पर्टिकुलरली उस सिक्योरिटी को सेल कर देगी या लीज पे कर, लीज पे दे के उसका राइट अपने पास रख लेती है। तो इस तरह से वो रिकवरी करना शुरू कर देती है। तो मतलब ये इनमें से कोई भी तरीके अपना के वो क्या कर सकती है, जो भी लोन डिफ़ॉल्ट हो रहा है उसको रिकवर कर सकती है। और ये लोन डिफ़ॉल्ट वाले कौन से हैं, जिसमें उन्होंने बैठ के एडजस्टमेंट करने का और बाकी जितने भी तरीके थे सब अपना लिए थे और अब काम नहीं, तो अब वो उनकी एसेट्स को सेल करेंगी, लीज पे दे देंगी, मतलब वो अब उनकी एसेट्स के साथ वो काम करके अपना पैसा रिकवर करेंगे। आप न्यूज़पेपर में देखेंगे, और आप अगर अभी तक नोटिस नहीं किए होंगे तो आप नोटिस करिएगा, न्यूज़पेपर में कई बार आपको ऑक्शंस दिखती है कि ये पर्टिकुलर बिल्डिंग या ये पर्टिकुलर घर इनका था, इतना था, लोन अमाउंट इतना है, इतना सिक्योरिटी डिपॉजिट करेंगे और इस दिन इसकी ऑक्शन हो रही है। तो ऊपर लिखा रहता है कि SARFAESI act के अंदर ये हो रहा है। आप न्यूज़पेपर में देखिएगा, क्योंकि पब्लिक नोटिस के थ्रू ये सब लाया जाता है। अगर कोई ऑक्शन होनी होती है, बैंक कोई ऑक्शन कर रही हो तो किस एक्ट के अंदर कर रही है उसको पब्लिक नोटिस में लाना होता है, और न्यूज़पेपर में पब्लिश करने का मतलब होता है कि आपने पब्लिक नोटिस में डाल दिया है। तो इसीलिए न्यूज़पेपर में आपको ये ज़रूर देखने को मिल जाएगा। आप कभी भी इस चीज़ को देखेंगे, आप देखेंगे तो उसमें लिखा होता है कि SARFAESI अधिनियम के अंतर्गत इस तरह से इनकी प्रॉपर्टी को ऑक्शन किया जा रहा है। तो ये सारी पावर किसको मिल गई है, अभी बैंकों को मिल गई है according to the SARFAESI act. So I hope आपको क्लियर हुआ होगा। Wish you all the best. Thank you so much.